जनरल बेपिन रावत मुरुति की पार्लेमेंट उभय सभलू संतापम प्रेक्टिन चाएं इका रावत प्रायन इस्तुना आर्मी हेलिकाप्टर कुपकुली न घटन पै केंद्र रक्षिन मंत्री राधन सिंग पार्लेमेंट लो प्रेक्टन चे सर्व कप्रमादंपई उन्नत स्ताई दर्यप्तुनको आदे सिंचिन ट्रुतल पैरू भारी मनते आज दिसंबर दो हजार एकिस की दो पहर में हुई मिलिटरी हेलिकाप्टर जिसमें भारत के पर्थम चीफ आफ डिफेंस स्टाप जनरल विपिन रावत उनकी धर्म पत्नी यवं बाराख अन्य सवार थे की दुरगटना के दुरभागे पूर्ट समाचार से आउगत कराने के लिए आप सब के बीच ख़़ा हुआ जनरल विपिन रावत डिफेंस सर्विसेज स्टाफ काले वेलिंग्टन के स्टुडेंट आपसर से इंटरेक्ट करने के लिए अपने एक सिडूल विजित पर थे एरफोर्स के यमाई 17 वी 5 हेलिकाप्टर ने कल 11 बजकर 48 मिनट पर सुनूर एयरवेज से अपनी उडान भरी जिसे 12 बजकर 15 मिनट पर वेलिंग्टन में लेंड करना था सुनूर एयरवेज के एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने लगभग 12 बजकर 8 मिनट पर हेलिकाप्टर से अपना कांटेक्ट खो दिया बाद में उनूर के पास जंगल में कुछ अस्थानी लोगों ने आग लगी हुई देखे जब ये भाग कर उस अस्थान पर पहुँचे तो उन्होंने मलेक्ट्री हेलिकाप्टर के आउसेश को आग की लप्टों से घिरा हुआ देखा अस्थानी प्रसासन से एक बचाओ दल उस जगह पर पहुँच गया उन्होंने क्रैस साइट से इस तर्वाइवर्स को रीकवर करने का भी प्रयाज किया उस अउसेश से जितने भी लोगों को निकाला जा सका उन्हों सब को यथा सिग्र वेलिंग्टन के मिलेट्री हास्पीटल पहुँचे आया गया प्राप्ट जानकारी के अंशार उस हेलिकाप्टर में सवार कुल 14 लोगों में थे 13 लोगों की मृत्टी हो गई जिन लोगों की दुर्भागे कुण मौते हुई उनमें चीफ आफ डिफेंस स्टाफ और उनकी धर्म पत्नी त्रमती बदुलका रावत उनके रक्षा सलाकार ब्रिगेडियर लखविंदर सिंग लिड़र स्टाफ आफशर लेटनें कर्नल हरजिंदर सिंग और एयर फोर्स ह जुनियर वारंट आफशर राना प्रताबदाश जुनियर वारंट आफशर अरकल परदीत हर्बिंदर सप्पाल राय नायक गुरश अभग सिंग नायक जितंतर कुमार लैंस नायक विवेक कुमार लैंस नायक बी सै टेजा सभी पार्षिव सरीर को आज शाम तक इंडियं एरफोर्स प्लेन से दिल्ली लाया जाएगा गुरुप कैप्टन वरनुर सिंग वेलिंग्टन के मिलेट्री हास्पिटल में लाइफ सपोर्ट पर हैं और उन्हें बचाने के हर संभव प्रयास किये जा रहे हैं अध्यक्ष मौरे एयर चीफ मारसल त्री वी आर चौधरी को घ जा लिया इस दुर खटना के संबंध में इंडियन एर फोर्स द्वारा एयर मारसल मानमेंदर सिंग की अध्यक्ष्टा में एक क्राई सर्विस इंक्वाईरी के भी आदेश दे दिये गए हैं इंक्वाईरी टीम के आपसर्स ने कल ही वेलिंग्टन पहुंच कर अपना कारे मिलिटरी आनर के साथ किया जाएगा है अध्यक्ष महोद है अंत में मैं देश की और से सभी दिवंगत लोगों को हार्दिक्षर धांजलिया